Hello students, studymedium channel में आपका स्वागत है। B.Ed entrance exam के लिए teaching aptitude बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, तो मैं लाया हूँ 1000 importaint question का collection. तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा बिना स्किप किए हुए, और पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन।
सो, पहला क्वेश्चन है, आकर्षक व्यक्तित्व तो हमें सतत अपने जीवन पथ पर आगे बढ़ने की प्रेरणा देता रहता है, यह क्या है? ऑप्शन है ध्येय की ओर अग्रसर होना, ऑप्शन बी वातावरण के साथ समायोजन, ऑप्शन सी आत्मचेतना व सामाजिकता, एंड ऑप्शन डी उपयुक्त में से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ध्येय की ओर अग्रसर होना। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से व्यक्तित्व को प्रभावित करने में प्राकृतिक वातावरण की उपेक्षा नहीं की जा सकती, यह कथन है। ऑप्शन ए आगवर्ण व निमकाफ, ऑप्शन बी धुंग व निमकाफ, ऑप्शन सी फारिस व वुडवर्थ एंड ऑप्शन डी सेल्डन व स्टर्न। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए आगवर्ण व निमकाफ। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है अंतर्मुखी बालक होता है। ऑप्शन ए स्वयं को यथार्थ के अनुकूल ढालने वाला, ऑप्शन बी सभी के साथ मिलकर चलने वाला, ऑप्शन सी समस्याओं को पारस्परिक रूप से समझने वाला एंड ऑप्शन डी एकांत में विश्वास करने वाला। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी एकांत में विश्वास रखने वाला। ठीक है, और नेक्स्ट क्वेश्चन है जब किसी व्यक्ति का अवलोकन निश्चित परिस्थितियों में ही किया जाता है तो वो कहलाता है। ऑप्शन ए नियंत्रित अवलोकन, ऑप्शन बी बाह्य अवलोकन, ऑप्शन बी स्वाभाविक अवलोकन एंड ऑप्शन डी तथात्मक अवलोकन। सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए नियंत्रित अवलोकन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है जिन तत्वों का निर्धारण किया जाता है उनका सार निकालकर संख्यात्मक रूप में व्यक्त करना क्या कहलाता है? ऑप्शन ए निर्धारण मान, ऑप्शन बी आत्मकथा, ऑप्शन सी व्यक्तित्व इतिहास अध्ययन एंड ऑप्शन डी समाज मिति। सो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए निर्धारण मान। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्नांकित पद्धति में कौन व्यक्तिगत भेद को ध्यान में नहीं रखकर शिक्षण में प्रयुक्त की जाती है? ऑप्शन ए विने टीका योजना, ऑप्शन बी डाल्टन योजना, ऑप्शन सी व्याख्यान पद्धति एंड ऑप्शन डी प्रयोजना पद्धति। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी व्याख्यान पद्धति। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है यह वह शक्ति है जिसके द्वारा व्यक्ति अपने संबंध में जानता है कि वह क्या है तथा दूसरे व्यक्ति उसके बारे में क्या सोचते हैं। इस शक्ति का नाम क्या है? ऑप्शन है समायोजन शक्ति, ऑप्शन बी गतिशीलता, ऑप्शन सी संकल्प शक्ति एंड ऑप्शन डी आत्म चेतना।
सो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी आत्मचेतना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा वातावरण का प्रकार नहीं है? ऑप्शन ए मित्र मंडली का वातावरण, ऑप्शन बी पारिवारिक वातावरण व विद्यालय वातावरण, ऑप्शन सी पास पड़ोस का वातावरण एंड ऑप्शन डी व्यक्तित्व वो या उसका स्वयं का व्यक्तित्व। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी व्यक्तित्व या उसका स्वयं का व्यक्तित्व। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन से व्यक्तित्व की संरचना के अंतर्गत ज्ञात्मकता तथा स्थलाकृति पक्ष पर अध्ययन किस मनोवैज्ञानिक ने किया था? ऑप्शन ए स्मिथ व लेविन ने, ऑप्शन बी फ्रायड ने, ऑप्शन सी लेविन व फ्रायड ने एंड ऑप्शन इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी फ्रायड ने। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने के मुख्य नियम के अतिरिक्त गौण नियम भी है जो मुख्य नियमों को विस्तार देते हैं। गौण नियम क्या है? ऑप्शन ए अभ्यास का नियम, ऑप्शन बी प्रयत्न व भूल का नियम, ऑप्शन सी बहु प्रतिक्रिया नियम एंड ऑप्शन डी प्रभाव का नियम। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी बहु प्रतिक्रिया नियम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन से कक्षा वातावरण में सीखने का महत्वपूर्ण नियम है। ऑप्शन ए हस्तलेखन, ऑप्शन बी रटने का नियम, ऑप्शन सी आवांछित विश्राम एंड ऑप्शन डी व्यवस्थित अधिगम प्रक्रिया। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए हस्तलेखन। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन से सीखी गई क्रिया का अन्य समान परिस्थितियों में उपयोग किया जाना क्या कहलाता है? ऑप्शन ए परिपक्वता, ऑप्शन बी अधिगम, ऑप्शन सी अधिगम स्थानांतरण एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, इसमें ना तो परिपक्वता होगा, ना अधिगम और ना अधिगम स्थानांतरण। तो correct answer is option D, इनमें से कोई नहीं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन से अधिगम की निम्नांकित परिभाषा किसने दी है? सीखना विकास की प्रक्रिया है। Option A Woodworth, option B Crow and Crow, option C Skinner and option D Guilford. तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वुडवर्थ। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन से आ, सीखना संबंध स्थापित करना है, संबंध स्थापित करने का कार्य मनुष्य का मस्तिष्क करता है, यह कथन किसने दिया था? ऑप्शन ए वुडवर्थ ने, ऑप्शन बी स्किनर ने, ऑप्शन सी रायनबर्ग ने एंड ऑप्शन डी थार्नडाइक ने। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी थार्नडाइक ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थार्नडाइक का अधिगम सिद्धांत निम्न नाम में से जाना जाता है। ऑप्शन ए अंतर्दृष्टि का सिद्धांत, ऑप्शन बी प्रयास व त्रुटि का सिद्धांत, ऑप्शन सी पुनर्बलन का सिद्धांत एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी प्रयास व त्रुटि का सिद्धांत। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से मूल प्रवृत्ति का प्रभाव शक्ति प्रदान करता है। ऑप्शन ए बालक के व्यवहार को, ऑप्शन बी बालक के विकास को, ऑप्शन सी व्यक्ति के विकास को एंड ऑप्शन व्यक्ति के व्यवहार को।
तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए व्यक्तित्व के व्यवहार को। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से पावलोव ने अधिगम का जो सिद्धांत प्रतिपादित किया था वो क्या है? ऑप्शन ए बहुक्रिया, ऑप्शन बी आंशिक क्रिया, ऑप्शन सी अनुकूलित अनुक्रिया एंड ऑप्शन डी आत्मीकरण। सो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी अनुकूलित अनुक्रिया। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से मूल प्रवृत्तियों में आवश्यक होता है। ऑप्शन ए अनुभव, ऑप्शन बी बुद्धि, ऑप्शन सी प्रयोजन एंड ऑप्शन डी संवेग। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अनुभव। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन से मापन क्रिया जाने वाला व्यक्तित्व का प्रत्येक पहलू व्यक्तित्व भिन्नता का अंश है। उपरोक्त परिभाषा दी है ऑप्शन ए कर्ट लेविन ने, ऑप्शन बी स्किनर ने, ऑप्शन सी जेम्स ड्रेवर्स ने एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो यह जो व्यक्तित्व है वो किसने दिया था? स्किनर ने दिया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन से थॉर्नडाइक का सीखने का जो मुख्य नियम नहीं है इनमें से कौन सा? ऑप्शन है अभ्यास का नियम, ऑप्शन बी तत्परता का नियम, ऑप्शन सी परिणाम का नियम एंड ऑप्शन डी सादृश्यीकरण का नियम। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी सादृश्यीकरण का नियम। ओके।
वीडियो यहीं तक है, अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, अपने फ्रेंड का शेयर कर दीजिएगा और सारे पार्ट देखना हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.